नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका परीक्षा चिंतन यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग जो है महत्वपूर्ण क्वेश्चन Horticulture के, जो कि आपकी Competitive Exam की दृष्टिकोण से हैं, उनको इस वीडियो में सॉल्व करेंगे। आने वाले दिनों में आपके Competitive Exam की दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हैं ये सभी प्रश्न जो है Horticulture का जो है दो तीन लेक्चर में जो है कंप्लीट जो कि आपके Competitive Exam में जो प्रश्न पूछे जाते हैं यही बार बार रिपीट होते रहते हैं। तो ये आपके वीडियो के कोई भी एग्जाम दे रहे हैं वहाँ पे आपके लिए महत्वपूर्ण है। तो वीडियो को जो है लास्ट तक देखिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको को ऐसा वीडियो लग रहा है, कोई मिस्टेक हो वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं Horticulture कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, which chemical is use for degreening of fruit. A है आई बी ए, बी है साइटोकाइनिन, सी है जिब्रेलिक एसिड एंड डी है इथाइलिन। तो प्रश्न संख्या एक में कौन सा राइट आंसर होगा, कमेंट करते रहें, जिनको आ रहा है जल्दी जल्दी कमेंट करें। तो which chemical is use for degreening of fruit, तो राइट आंसर जो होगा इसमें डी होगा। इथाइलिन को हम जो है डिग्रीनिंग ऑफ फ्रूट के लिए केमिकल का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या एक में वो आपका डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है क्वेश्चन नंबर दो, headquarter of International Society for Horticulture Science I S H S is at, इसका फुल जो है ये कहाँ पे है इसके बारे में पूछा जा रहा है प्रश्न में। तो पहला है यूएसए, बी है बेल्जियम, सी है फ्रेंच एंड डी है ब्राजील। तो क्वेश्चन नंबर दो में जो कौन सा राइट आंसर होगा जल्दी जल्दी बताते रहें जिनको भी आ रहा है। तो headquarter of International Society of Horticulture Science जो है वो कहाँ पे है, बेल्जियम में है। तो राइट आंसर कहाँ पे होगा, बी होगा। तो ये आपका राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या तीन, journal Indian Horticulture is publish by. तो जर्नल इंडियन Horticulture जो है वो कहाँ से पब्लिश किया जाता है, ये प्रश्न में पूछा रहा जा रहा है। जो भी हिंदी में है वो समझ लें, प्रश्न थोड़ा जो है तो इसमें आपको हिंदी में भी बताया जा रहा है। तो जर्नल इंडियन Horticulture जो है वो पब्लिश कहाँ से होता है, ए है आई I H R, B है आई ए आर आई, सी है आई सी ए आर, डी है आई जी के वी। तो प्रश्न संख्या तीन में जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा, तो उसमें डी होगा। आई सी आर से इंडियन Horticulture जो है जर्नल पत्रिका जो है वो पब्लिश होती है। तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या तीन में वो सी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या चार, most abundant and basic auxin is, A है इंडोल एसिटिक एसिड, बी है एन डबल ए, सी है one B A and D है टू फोर डी। तो क्वेश्चन नंबर चार में कौन सा राइट आंसर होगा जल्दी जल्दी कमेंट करते हुए बताएँ। तो इंडोल एसिटिक एसिड जो होता है वो राइट आंसर होगा। The most abundant and basic auxin, तो राइट आंसर प्रश्न संख्या चार वो आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या पाँच, India is known as home of, A है वेजिटेबल, बी है spices and medicinal and C है फ्रूट्स एंड डी है फ्लावर। तो प्रश्न संख्या पाँच में कौन सा राइट होगा, इंडिया को हम किस का हो घर कहते हैं, वेजिटेबल का कि मसाले एवं एरोमेटिक मेडिसिनल प्लांट का, फ्रूट का या फ्लावर का। तो इसमें में से प्रश्न संख्या पाँच में कौन सा राइट आंसर होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करते बताते चलें। जिन्होंने भी प्रश्न संख्या पाँच में बी ऑप्शन दिया है वो राइट है। India is known as home of spices and medicinal. Right answer प्रश्न संख्या पाँच का वो कौन सा हो जाएगा, बी हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या छः, high water use efficiency, A है फ्लड इरिगेशन, बी है स्प्रिंकलर, सी है ड्रिप एंड डी है ऑल ऑफ द अबव। तो हाई वाटर यूज एफिशिएंसी किसमें होता है, प्रश्न संख्या छः में, यही प्रश्न में पूछा जा रहा है। तो प्रश्न संख्या छः में कौन सा राइट आंसर होगा, तो प्रश्न संख्या छः में जो राइट आंसर होगा वो आपका सी होगा। हाई वाटर यूज एफिशिएंसी जो है वो सी होगा। ड्रिप इरिगेशन जिसे हम टपकदार सिंचाई भी कहते हैं, तो ये आपके Competitive Exam में पूछा जाता है, ये याद रखना है। इसके बाद है प्रश्न संख्या सात, प्रोटेरी और रिलेटेड टू, ए है पोस्ट हार्वेस्ट, बी है नर्सरी, सी है प्रोसेसिंग एंड डी है ट्रांसपोर्ट। तो प्रश्न संख्या सात में कौन सा राइट आंसर होगा, प्रोटेरी और रिलेटेड। तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या सात में वो बी होगा, नर्सरी। तो राइट आंसर जो है प्रश्न संख्या सात में वो कौन सा है, बी है। जिन्होंने भी बी आंसर दिया है उनका राइट आंसर है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या आठ, which test is use for testing the significance of mean difference, A है टी टेस्ट, बी है एफ टेस्ट, सी है जेड टेस्ट एंड डी है के टू टेस्ट। प्रश्न संख्या आठ में कौन सा राइट आंसर होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहें। तो इसमें मैं पूछा जा रहा है कि ये हम किस टेस्ट का प्रयोग करते हैं सिग्निफिकेंस ऑफ मीन डिफरेंस जो होता है उसे मापने के लिए। तो इसमें जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा, तो प्रश्न संख्या आठ में जो राइट आंसर होगा, आ, हम किस टेस्टिंग का प्रयोग करते हैं, तो किस टेस्ट का, तो सिग्निफिकेंस ऑफ मीन डिफरेंस के लिए हम जो है वो टी टेस्ट का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर जो होगा वो टी टेस्ट होगा। तो राइट आंसर जिन्होंने भी ए दिया है उनका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या नौ, detrimental effect of host plant on the biology of insect is known as, A है नॉन परफॉर्मेंस, बी है टॉलरेंस, सी है एंटीबायोसिस एंड डी है रेसिस्टेंस। तो प्रश्न संख्या नौ में कौन सा राइट आंसर होगा, determinant, detrimental effect of host plant and biological insect is known as. तो होस्ट प्लांट पे बायोलॉजिकल इंसेक्ट जो होता है वो उसे क्या कहा जाता है, non performance, tolerance, antibiosis and resistance. तो प्रश्न संख्या नौ में जो राइट आंसर होगा कौन सा होगा, जिन्होंने भी सी आंसर दिया है वो राइट है, एंटीबायोसिस। तो राइट आंसर कौन सा होगा प्रश्न संख्या नौ में, तो सी होगा, जिन्होंने भी सी दिया है उनका राइट है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या दस, disease free plant in micro propagation can be obtained through. तो डिजीज फ्री प्लांट जो है माइक्रो प्रोपोगेशन के लिए हम किसका प्रयोग करते हैं, meristem culture, anther culture, embryo culture and D है सेल कल्चर। तो क्वेश्चन नंबर टेन में कौन सा राइट आंसर होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहें। ये आपके B H U entrance exam में भी प्रश्न पूछा गया है, तो जिन्होंने भी B H U entrance exam का previous year question paper solve किया होगा उनको पता होगा disease free plant in micro propagation can be obtained through meristem culture. तो राइट आंसर जो होगा कौन सा होगा, ए होगा। तो राइट आंसर जिन्होंने भी ए दिया है उनका राइट है। मेरिस्टम कल्चर जो है वो डिजीज फ्री प्लांट है माइक्रो प्रोपोगेशन के लिए। तो राइट आंसर ए हो गया। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या eleven, which of the following chemical is use for polyploidy breeding. तो प्रश्न संख्या इलेवन आप देख रहे हैं एक बार फिर से, which of following chemical is use for polyploidy breeding. Polyploidy breeding में हम किस केमिकल का जो है प्रयोग करते हैं? M H triple C, N A C है, N A A, N D A है, कोल्चिन। तो प्रश्न संख्या ग्यारह, यहाँ पे कौन सा राइट आंसर होगा? जिन्होंने भी डी आंसर दिया है उनका राइट है। पॉलीप्लॉइडी ब्रीडिंग के लिए हम कोल्चिन का प्रयोग करते हैं। तो राइट आंसर जो है वो आपका डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या बारह, which of the following is an antifungal and antibiotic. A है प्यूमेरसिन एंड बी है सुबेटेलिन एंड डी है सी है नाइसिन एंड डी है जेटिन। तो प्रश्न संख्या ट्वेल्व में कौन सा राइट आंसर होगा? जल्दी जल्दी बताते रहे। जिन्होंने भी ए आंसर दिया उनका राइट आंसर है। प्रश्न संख्या बारह में antifungal and antibiotic fumarisin right answer, तो ये होगा आपका बारह में ए होगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या तेरह, making an incision below और a bud to retard is growth. A है निकलिंग, बी है रिंगिंग, सी है नॉचिंग एंड डी है थिनिंग। तो प्रश्न संख्या तेरह में जो पूछा जा रहा है incision below bud और रिटार्ड इज ग्रोथ, तो राइट आंसर कौन सा होगा प्रश्न संख्या तेरह में? जिन्होंने भी ए आंसर दिया है उनका राइट है, निकिंग का प्रयोग किया जाता है। तो राइट आंसर जो है प्रश्न संख्या तेरह ए। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या चौदह, germination of seed while it still remain attach with the parent source. A ovipary, B है एपोमिक्सी, सी है विविपेरी एंड डी है स्पेसी। तो प्रश्न संख्या चौदह में कौन सा राइट आंसर होगा? जल्दी जल्दी बताते रहें। जिन्होंने भी सी आंसर दिया है उनका राइट आंसर है germination of seed while it, it still remain attach with the present source vivipary. तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या चौदह में वो कौन सा है? सी है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रह, angle form by attach of a branch to the trunk. तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह में कौन सा राइट आंसर होगा? तो यहाँ पे जो डी आंसर दिया गया है वो राइट आंसर है, angle form by attach of a branch to the trunk crotch. तो राइट आंसर जो है वो आपका डी होगा। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या सोलह, queen of fruit is a called. Queen of fruit किसे कहा जाता है? Avocado, mango, mangosteen and D है बेर। तो क्वेश्चन नंबर सोलह में कौन सा राइट आंसर होगा? क्वीन ऑफ फ्रूट किसे कहा जाता है? जल्दी जल्दी कमेंट करते रहें जितने भी लोग हैं। तो मैंगोस्टीन जो है ये क्वीन ऑफ मैंगोस्टीन को कहा जाता है। तो राइट आंसर जो है प्रश्न संख्या सोलह में सी है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या सत्रह, king of fruit is called. A mango, B है गुआवा, सी है एप्पल एंड डी है साइट्रस। तो किंग ऑफ फ्रूट जो है किसे कहा जाता है ये सभी लोग जानते हैं, जिन्होंने भी सही आंसर दिया है वो ए है। मैंगो को हम किंग ऑफ फ्रूट के नाम से जानते हैं। राइट आंसर जो होगा आपका ए होगा। बाथरूम फल हम किसे का, किस नाम, किस फल को कहते हैं ये आपको कमेंट करके बताना है। बाथरूम फल किसका कॉमन नेम है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या अठारह, king of temperate fruit is called, A है पियर, बी है एप्पल, सी है पीच एंड डी है कीवी। तो प्रश्न संख्या उन्नीस में कौन सा राइट आंसर होगा, जल्दी जल्दी कमेंट करते रहें। तो पीच राइट आंसर जो है प्रश्न संख्या अट्ठारह में वो कौन सा है, सॉरी अट्ठारह में जो है वो बी है। किंग ऑफ टेम्परेट फ्रूट जो है एप्पल है, ना कि पीच। तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या अट्ठारह में वो आपका बी होगा। प्रश्न संख्या उन्नीस, queen of nut is called, A है वॉलनट, बी है एलमंड, सी है पीनट एंड डी है डेट पाल्म। तो क्वीन ऑफ नट्स के नाम से किसे जाना जाता है, तो राइट आंसर जो होगा प्रश्न संख्या उन्नीस में कौन सा होगा, तो सी होगा, पीनट क्वीन ऑफ नट्स के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है प्रश्न संख्या बीस, king of nuts is called, A है वॉलनट, बी है एलमंड, सी है पीनट एंड डी है डेट पाल्म। तो क्वेश्चन नंबर बीस में जो राइट आंसर होगा वो कौन सा होगा, ए होगा, वॉलनट को जो है किंग ऑफ नट्स के नाम से जाना जाता है। तो राइट आंसर जो है प्रश्न संख्या बीस में वो आपका ए है। तीस तरीके से जो है आपके कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन थे। नेक्स्ट प्रश्न जो है कि twenty one, king of favourite food is called, A है आंवला, बी है पोमग्रेनेट, सी है फालसा एंड डी है बेर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन का जो है कमेंट बॉक्स में आपको आंसर देना है। और बाथरूम फल किसका कॉमन नेम है, ये तो प्रश्न का कमेंट में सभी लोगों को आंसर देना है, जितने भी लोग वीडियो को देख रहे हैं, जिन्होंने भी लास्ट तक वीडियो को देखा है। और वीडियो को कमेंट करके ज-, आ, कमेंट करके जरूर बताइएगा आपको वीडियो कैसा लगा। और वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा या डिसलाइक करके भी आप जा सकते हैं, लेकिन लाइक करेंगे तो आप। तो प्रश्न संख्या इक्कीस में जो है king of favourite fruit is called, चार ऑप्शन दिए गए, इनमें से आपको कमेंट करके बताना है। वीडियो को यहीं पे समाप्त किया जाता है। नेक्स्ट वीडियो में हम नए टॉपिक कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आप लोगों के बीच उपलब्ध होंगे। चलिए वीडियो को यहीं पे समाप्त किया जाता है।